कठुआ आतंकी हमले में चल रही जांच में पुलिस को सफलता मिली है। पुलिस ने दो आतंकी मददगारों को गिरफ्तार किया है। दोनों आतंकी मददगार जैश ए मोहम्मद के साथ जुड़े हुए हैं। पुलिस ने बताया कि कठुआ जिले के पहाड़ी इलाके से दोनों को पकड़ा गया है। इन दोनों आतंकी सहयोगियों से लगातार पूछताछ से आतंकवादियों को रणनीतिक और रसद सहायता देने में शामिल अन्य मददगारों की गिरफ्तारियां होने की संभावना है। कुपवाड़ा जिले के लोलाब के घने जंगल में सुरक्षा बलों ने लगातार तीसरे दिन भी व्यापक तलाशी अभियान जारी रखा। इससे पहले इस क्षेत्र में आतंकवाद विरोधी अभियान में एक जवान शहीद हो गया था और एक आतंकवादी मारा गया था। तब से लेकर अभी तक सुरक्षा बल अलर्ट पर हैं और आतंकियों की तलाश में लगातार तलाशी अभियान चलाया जा रहा है। पूर्व सेना प्रमुख वैद प्रकाश मलिक कारगिल विजय दिवस पर द्रास पहुंचे, जहां उन्होंने शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की। इस मौके पर उन्होंने कहा कि शहीदों की शहादत को देश कभी नहीं भूल सकता। ने कहा कि अब सेना पहले से ज्यादा मजबूत हो गई है। नई नई तकनीकों ने सेना को और मुस्तैद बना दिया है, जो खुद में एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। अमेरिकन प्रेसिडेंट ने अपने नागरिकों को भारत के jammukashmir राज्य और मणिपुर राज्य में यात्रा नहीं करने की हिदायत जारी की है। इसी विषय पर बीजेपी के वरिष्ठ नेता why we Sharma ने अपनी प्रतिक्रिया दी और इस आदेश को सही नहीं ठहराया। स्कॉस्ट कश्मीर द्वारा डांगीथल तुलियल में एक दिवसीय प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किया गया। ये पहल स्कॉस्ट कश्मीर के वाइस चांसलर प्रोफेसर नजीर अहमद गनी और स्कॉस्ट कश्मीर के अनुसंधान निदेशक प्रोफेसर हारून अहमद नाइक द्वारा हाल ही में गुरेज घाटी की अपनी यात्रा के दौरान जताई गई चिंताओं से प्रेरित थी, जहां उन्हें सब्जी फसलों पर एक महत्वपूर्ण कीट संक्रमण देखा था। इसको देखते हुए कार्यक्रम आयोजित किया गया था। कारगिल विजय दिवस पर बीजेपी के वरिष्ठ नेता और पूर्व एमएलसी विक्रम रंधावा ने शहीदों को याद कर श्रद्धांजलि अर्पित की। ने कहा कि शहीदों को कभी नहीं भुलाया जा सकता। इस मौके पर उन्होंने पाकिस्तान पर भी निशाना साधा और पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाई की मांग की। jammukashmir के पूर्व उप मुख्यमंत्री तारा चंद आज ब्लॉक परगवाल बेला जमाना पहुंचे, जहां उन्होंने गुरु रविदास मंदिर के शिलान्यास में भाग लिया और संत श्री 108 गुरु गुरदीप गिरी जी महाराज डेरा पठानकोट वाले के दरबार में माथा टेककर उनका आशीर्वाद प्राप्त किया। मौके पर काफी संख्या में लोगों ने कार्यक्रम में भाग लिया। अपने जनसंपर्क अभियान को जारी रखते हुए भाजपा कार्यालय जम्मू में जनता दरबार का आयोजन किया गया। इस मौके पर रजनी सेठी, दिल बहादुर सिंह, पुनीत महाजन और प्रेरणा नंदा ने लोगों की समस्याओं को सुना और उन्हें हल करने का आश्वासन दिया। कारगिल विजय दिवस के उपलक्ष्य पर जम्मू के कनक मंडी एसोसिएशन द्वारा एक रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया। काफी संख्या में लोगों ने शिविर में भाग लिया और रक्तदान किया। आयोजकों ने कहा कि शहीदों के सम्मान में इस शिविर का आयोजन किया गया था। jammukashmir मेडिकल एम्प्लॉयज फेडरेशन द्वारा अपनी लंबित मांगों को लेकर पत्रकार वार्ता का आयोजन किया गया। इस दौरान डीपीसी सहित अन्य मुद्दों को उजागर किया गया और जल्द से जल्द इन सभी मांगों को पूरा करने की अपील की गई।